हेलो दोस्तों वेलकम वेलकम टूदा एनाजर सेशन आफ कंसाइस फिजिक्स क्लास 10 हम लोग ने चैप्टर फाइफ रिफ्रेक्शन थू अलेंस में यह जो सेक्शन ए ना यह पूरा हम लोग पढ़ लिया है आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा पूरा प्लेयलिस इसमें आज में लिख देता हूँ एक्सरसाइज एक्सरसाइज यह हो गया फाइफ ए ठीक है इसमें चाहिए कितना भी छोटा हो कितना भी बड़ा हो मैं सारे कोश्चन ले रहा हूं कुछ कोश्चन के आंसर डैरेट आपको बुक से मिल जाएंगे बट आम नॉट बॉदरि यह आपको बुक में डैरेट आउसर मिल जाएगा बट दब कोश्चन इस इंग वाट इस आ लेंज किया है तो इसका आंसर किया है मैं वह लिख देता हूं लेंज यह है is यह कैसा रहता है यह transparent रहता है ठीक है पहला point transparent ठीक है lens is a transparent फिर क्या होता है यह इसमें reflection होता है reflect करता है तो reflecting r e f r a c t i n g देखें definition आपको book में मिल जाएगी but explanation आपको book में नहीं मिलेगा जो आपको मैं बता रहा हूँ ठीक है तो lens is a पहले चीज़ transparent रहता है then refracting medium कहां पर reflect करता है medium में medium मतलब air medium मतलब water ठीक है media um ठीक है अच्छा यह कैसा रहता है medium में तो क्या bounded भाई उसका कोई ना कोई तो boundary रहेगी न bounded by काई कैसा सर्फेस रहता है तू कर्व bounded by तू कर्व आपको याद है ना मैं कॉन से लेंस की बात करता हूँ चाहे आप कॉन्वेक्स की बात करिए चाहे तो अपने नेक्स पॉस्चन में आपको बना के भी दिखा रहे था हूँ इंफेक्ट टू कर्व सर्फेस इस ठीक है यहां तक वो दिखा रहे देफिनिशन समझने में आपको लर्ण नहीं करना है आपको क्यों समझना है और एक्जाम में आपके दिमाह में एक कंसर्प्ट आगे ना आपने मंस देफिनिशन लिख दीजएगा ठीक है अब उसके बाद क्या रहता है यह जो कर्व सर्फेस होती है वो कैसी होती है स्फेरिकल होती है बस वेच इस और लेगिन दो है ना तो विच आर विच आर जैनरली कैसे होती है स्फेरिकल बस बन गया आपका देफिनिशन तो लेंस इस एड ट्रांस्पेरेंट ट्रांस्पेरेंट होता है क्या रेफ्रेक्टिंग मीडियम बाउंडिड बाइट गूग कर्फ एक रेफ्रेक्टिंग मीडियम होता है ठीक है टू कर्ट सर्विसेज वेचार जनरली स्पेरिकल ठीक है एक मैं फटाक से एक लेंस बना देता हूं देखिए एक यह लेंस होता है यह क्या होता है इसको कहते हैं हम लोग कॉन्वेक्स और एक दूसरे कलर से लेट से ग्रीन से मैं बना देता हूं कॉन्केव तो यह आपके एक्जाम्पिल आपको समझने के लिए आप यह डागराम बना देएगा अच्छा लगेगा एक्जामनल को ठीक है कॉन्केव लेंस यह हो जाएगा कॉन्वेक्स लेंस बस पूरा जितने कभी दो नंबर चार नंबर पांच नंबर जितने कभी कोशन होगा आपको पूरा कोशन कान नंबर पूरा मिल गया ठीक